हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका A TO Z classes में। आज मैं आप लोगों को क्लास 12th का हिंदी से कविता, हिंदी के कविता से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आया हूं। तो पहला हिंदी का कविता है कड़वक। कड़वक पाठ का ऑब्जेक्टिव जो कि जायसी के द्वारा, मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखा गया है। तो सभी ऑब्जेक्टिव का प्रश्न आपके बिहार बोर्ड के एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वन कड़वक जो कि कविता है। इस वीडियो में आप लोग को हिंदी कविता क्लास 12 के लिए हिंदी कविता का सभी प्रश्न चैप्टर बाय चैप्टर सभी चैप्टर से ऑब्जेक्टिव बतलाने जा रहा हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो पहला चैप्टर हमारा क्या है? कड़वक, जो कि हिंदी साहित्य से लिया गया है। आपको 100 नंबर, हिंदी 100 नंबर का रहता है चला, तो 100 नंबर यदि आप उठाना चाहते हैं तो प्रत्येक चैप्टर बाय चैप्टर हमारे वीडियो को देखिए। 100 में 100, 50 नंबर का ऑब्जेक्टिव आपका यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो पहला चैप्टर हम लोग स्टार्ट करते हैं। कड़वक का पहला क्वेश्चन क्या है? कड़वक के कवि कौन है? मतलब कड़वक कविता को किसने लिखा था? तो इसका आंसर हो जाएगा चला मलिक मोहम्मद जायसी। कौन है? Malik Mohammad Jaisi, option number C. Option number C. एक नंबर का क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया? सी। क्वेश्चन नंबर 2 हम लोग देखते हैं, मलिक मोहम्मद जायसी की कविता कौन सी है? मतलब कौन सा कविता लिखे थे? तो ऑप्शन नंबर बी कड़वक। मलिक मोहम्मद जायसी की कविता कौन सी है? कड़वक है। क्वेश्चन नंबर 3 हम लोग देखते हैं चला क्या है। क्वेश्चन नंबर 3, मलिक मोहम्मद जायसी का जन्म कब हुआ था? मतलब मलिक मोहम्मद जायसी का जन्म कब हुआ था? तो ऑप्शन नंबर सी 1492 ईस्वी में। मलिक मोहम्मद जायसी का जन्म 1492 ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 4, जायसी का जन्म किस प्रदेश में हुआ था? जायसी का जन्म मतलब पूरा नाम मलिक मोहम्मद जायसी, यहाँ पर केवल जायसी लिखा है तो इसका मतलब पूरा नाम क्या होगा? मलिक मोहम्मद जायसी का जन्म किस प्रदेश में हुआ था? तो उत्तर प्रदेश। कौन सा प्रदेश? Uttar Pradesh. Question number 5, Jaisi किस देश के कवि हैं? जायसी जब भी बोला जाएगा तो याद रखिएगा मलिक मोहम्मद जायसी। तो किस तरह के कवि हैं, किस तरह का मतलब कविता ये लिखते थे? तो ये सूफी कवि हैं। किस तरह का कवि है चला? सूफी संत के तरह कवि है। तो क्या लिखा जाएगा? मोहम्मद जायसी किस तरह के कवि है? तो सूफी कवि है। तो 5 का आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 6, जायसी का जन्म स्थान कहाँ है? ये तो हम लोग देखे थे कि इला ये यूपी में था, मतलब उत्तर प्रदेश। प्रदेश पूछेगा तो उत्तर प्रदेश यूपी बताना है, लेकिन स्थान पूछ दिया कि किस स्थान में जन्म हुआ था तो अमेठी में हुआ था, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है। तो छः का आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर सात, जायसी के पिता का नाम क्या था? जायसी के पिता का नाम शेख यमरेख। तो बी नंबर, सात का आंसर बी। अभी समय कम है चला, हिंदी का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का सभी हमारे चैनल पर ऑब्जेक्टिव। यदि आप क्लास ट्वेल्व की तैयारी कर रहे हैं बिहार बोर्ड का, तो बहुत कम समय में ऑब्जेक्टिव में अच्छा नंबर ला सकते हैं। फिफ्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है और प्रैक्टिकल मिलके इस तरह से आप लोग को आसानी से सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट नंबर ला सकते हैं। कम समय में, कम समय में अधिक नंबर लाने के लिए हमारा वीडियो आपको बहुत ही लाभदायक होगा। तो सभी वीडियो को अंत तक जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ, जायसी थे, क्या थे? धनवान, पहलवान, फकीर, इनमें से कोई नहीं। तो जायसी क्या थे? फकीर थे, इसीलिए इसको सूफी संत बोला गया। मतलब किस प्रकार के कवि थे? तो सूफी कवि। फकीर को ही बोला जाता था सूफी कवि। क्या बोला जाता था? सूफी कवि। तो जायसी क्या थे? फकीर थे। तो आठ का आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, जायसी हिंदी साहित्य की किस काव्य धारा से जुड़े थे? तो ज्ञान मार्गी शाखा, प्रेम मार्गी शाखा, कृष्ण मार्गी शाखा, सगुन भक्ति काव्य। तो ये किस तरह के काव्य से जुड़े होते हैं? प्रेम मार्गी शाखा, प्रेम मार्गी शाखा। तो जायसी किस काव्य धारा से? प्रेम मार्गी शाखा। तो नौ का आंसर होगा चला बी। क्वेश्चन नंबर दस, जायसी की काव्य की भाषा कौन सी थी? मतलब किस भाषा में ये कविता लिखते थे? खड़ी बोली, वज्र बोली, अवधी, अरबी। तो इनका क्या, इनका क्या है? जायसी की कवि की काव्य धारा क्या था? जायसी के कवि मतलब किस काव्य धारा में ये लिखते थे? तो आप लोग इसको कमेंट करके बताइए कि जायसी की काव्य भाषा कौन सी थी। आपके लिए छोड़ा गया आंसर, आप कमेंट में जरूर इसका आंसर दें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जायसी के काव्य का मुख्य रस क्या है? जायसी के काव्य का मुख्य रस क्या है? वात्सल्य रस, श्रृंगार रस, वीर रस, इनमें से कोई नहीं। तो ये श्रृंगार रस के कवि थे। ये किस रस के? श्रृंगार रस के कवि थे। तो ग्यारह का आंसर बी होगा।
क्वेश्चन नंबर बारह, जायसी ने रत्न सेन तथा पद्मावती की कथा को किस प्रकार जोड़ा? दोनों के कथा को किस प्रकार से जोड़ा? प्रेम द्वारा, भक्ति द्वारा, रक्त रूप लेई द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो किस रूप द्वारा? रक्त रूप लेई द्वारा। तो बारह का आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, जायसी ने रत्न सेन तथा पद्मावती की पद्मावती की कथा को किसके द्वारा सींचा? अपने आंसुओं से, गंगा जल से, जल से, इनमें से कोई नहीं। तो अपने आंसू से, किसके द्वारा? अपने आंसू से सींचा। तो तेरह का आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह, जायसी ने किस दोष से युक्त होते हुए भी गुणवान है? जीवा दोष, नेत्र दोष, अंग दोष, मतलब श्राव्य दोष, मतलब कौन सा उसमें क्या कमी थी? बोल नहीं पाते थे, जीवा नहीं रहता तो बोल नहीं पाते, अंग दोष, तो नेत्र दोष मतलब अंधा थे, मतलब देख नहीं पाते थे। तो जायसी क्या थे? अंधा थे। तो नेत्र दोष क्या था उनमें? नेत्र दोष थे। तो चौदह का आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जायसी की काव्य किस प्रकार गंभीर एवं व्यापक है? सरोवर की भांति, कुएं की भांति, समुद्र की भांति, नदी की भांति। तो समुद्र की भांति, समुद्र सबसे ज्यादा फैला हुआ होता है। सरोवर मतलब तालाब, कुआं, नदी, तो सबसे ज्यादा विस्तार रूप क्या होता है? समुद्र। तो इनका काव्य, इनका काव्य जो है काफी क्या है, समुद्र की तरह पूरे फैला हुआ है। तो पंद्रह का आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, इनमें से प्रेम के पीर के कवि हैं। सोलह, इनमें से प्रेम के पीर के कवि कौन है? तो जायसी। तो सोलह का आंसर ए होगा। प्रेम और पीर के कवि, प्रेम के पीर के कवि कौन है? जायसी। तो सोलह का आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, कड़वक कहाँ से लिया गया है? आखिरी कलाम, अखरावट, मधुला मथु मधुमालती, पद्मावत। तो ये पद्मावत से लिया गया है। कड़वक कहाँ से लिया गया है? पद्मावत से लिया गया है। तो ग्यारह का आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह के बाद अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह, कड़वक के रचयिता हैं। कड़वक के कौन लिखे थे? सूरदास, कबीरदास, जायसी, तुलसीदास। तो जायसी के द्वारा, किसके द्वारा? जायसी। तो कड़वक के रचयिता कौन है? जायसी। तो अठारह का आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, जायसी रचयिता पद्मावत की भाषा क्या है? जायसी के द्वारा पद्मावत जो लिखा गया है उसकी भाषा क्या है? अवधी, वज्र, खड़ी बोली, मैथिली। बोले ये चारों भाषा में कौन भाषा में लिखा गया है? तो अवधि भाषा में लिखा गया। तो आंसर उन्नीस का आंसर ए होगा। पद्मावत की भाषा क्या चला? अवधि। क्वेश्चन नंबर बीस, मलिक मोहम्मद जायसी किस परंपरा के कवि हैं? सगुन कृष्ण भक्ति परंपरा, सगुन राम भक्ति पर परंपरा, प्रेमाख्यान काव्य परंपरा, संस्कृत काव्य परंपरा। तो ये होगा प्रेमाख्यान काव्य परंपरा। तो ऑप्शन सी। तो बीस का आंसर क्या होगा? सी होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, जायसी ने अपनी आंख की उपमा किससे की है? कलम, कुमुद, सरोवर, दर्पण। तो जायसी अपनी आंख की उपमा जो है चला दर्पण से किया है। तो ग्यारह इक्कीस का आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, मलिक मोहम्मद जायसी किस शाखा के कवि हैं? प्रेम मार्गी शाखा, ज्ञान मार्गी शाखा, राम मार्गी शाखा, कृष्ण मार्गी शाखा। तो यहाँ पर प्रेम मार्गी शाखा के कवि हैं। किस शाखा के कवि हैं चला? प्रेम मार्गी, इसीलिए श्रृंगार रस के कवि बोला गया इनको। प्रेम मार्गी शाखा के, इसीलिए इनको क्या बोला गया? श्रृंगार रस। मतलब किस रस में कविता लिखते हैं? श्रृंगार रस में लिखते हैं। तो ये बाईस का आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस, कौन सी कृति जायसी की नहीं है? पद्मावत, ये जायसी का है। अखरावट, ये भी जायसी का है। आखिरी कलाम, ये भी जायसी का है। तो मृगावती ये जायसी द्वारा लिखी गई कविता नहीं है। तो तेईस का आंसर क्या होगा चला? डी होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, तेईस अभी बता दिया गया है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, पद्मावत किसकी रचना है? मुल्ला दाऊद की, कुतुबन की, मंडन की, जायसी की। तो ये जायसी तो सिंपल भाषा है, जायसी। पद्मावत से ही कड़वक लिया गया है। तो चौबीस का आंसर क्या होगा? सी होगा। बहुत कम समय में बढ़िया तैयारी के लिए वीडियो, हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहें। प्रत्येक चैप्टर बाय चैप्टर, अभी आपको कविता से कविता से चैप्टर बाय चैप्टर ऑब्जेक्टिव डाला जा रहा है। कविता खत्म होने के बाद लेख से इसमें आएगा, कहानी से, कहानी से भी आपको प्रत्येक चैप्टर बाय चैप्टर, उसके बाद फिर ग्रामर को। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, प्रत्येक वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है। आपको प्लेलिस्ट में जाइए, क्लास ट्वेल्व की तैयारी करना चाहते हैं तो केमिस्ट्री का, हिंदी का, इसके बाद आपको बायोलॉजी का ऑब्जेक्टिव मिलेगा। आप प्रत्येक ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव पर ध्यानपूर्वक समझिए और एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर उठाइए। यदि हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक कमेंट जरूर करें।